फ्रेंड, मैं हूं Raju Ranjan Patel और आप देख रहे हैं Pharma Expert चैनल। फ्रेंड, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने हमारा आज का टॉपिक है कि printed foil और Base foil को हम calculation कैसे करें, यानी एक्चुअल में जो हमारा फ्रेंड्स ब्लिस्टर पैक करने के लिए जो हमारा printed foil या Base foil कंज्यूम होता है वो एक्चुअल में कितना होता है। हम इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में देखेंगे, आपको हम calculation पूरे समझाएंगे और क्या तरीका होता है calculation करने का ये भी बताएंगे। फ्रेंड्स, हर एक कंपनी में अलग अलग फॉलो किए जाते हैं, बट एक्चुअल में जो हमारा ब्लिस्टर का जो printed foil कंज्यूम होते हैं उसका calculation अगर करना हो तो ये तरीका बेस्ट होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम आगे देखें।
सपोज कीजिए कि हमारा बैच साइज 5.0 लाख का है। अगर 5.0 लाख का हमारा बैच साइज है तो अगर ब्लिस्टर, अगर हमारा जो ब्लिस्टर का पैक है वो जीरो वन इंटू फिफ्टीन का है, यानी एक ब्लिस्टर में हमारा कितना टैबलेट जाएगा तो 15 जाएगा, तो ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर हम इसको ब्लिस्टर में काउंट करें तो कितना होगा, ये होगा 33,333 ब्लिस्टर, यानी नंबर ऑफ टैबलेट में अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो 5.0 लाख का हमारा बैच साइज है। अगर हम स्ट्रिप में या ब्लिस्टर में कैलकुलेट करें तो वो हमारा होगा 33,333 ब्लिस्टर का हमारा एक बैच साइज होगा। तो फ्रेंड्स आपने बॉम्ब में देखा होगा कि बॉम्ब में हमारा बिल ऑफ मटेरियल में हमारा printed foil, base foil, carton, shipper, suppose कीजिए कि 5.0 या 33,333 ब्लिस्टर पैक करने के लिए हमारा जो printed foil है, जो हमारा printed foil है वो हमारा 15 केजी डिस्पेंस हुआ है, ठीक है। हमें कैलकुलेट करना है कि हमारा जो एक्चुअल जो कंज्यूम क्वांटिटी है बैच को पैक करने में कितना हुआ है। तो सपोज कीजिए कि हमारा जो बैच पैक हुआ है वो तीस, तीस हज़ार ब्लिस्टर पैक हुआ है, तो 30,000 ब्लिस्टर का कंजप्शन कितना हुआ। तो फ्रेंड्स इसको कैलकुलेट करने का इजी तरीका है। जब हम मशीन की सेटिंग करते हैं तो मशीन सेटिंग कर तो उस, उस टाइम में हम एक ब्लिस्टर निकालते हैं जो विदाउट सीलिंग के हो, यानी जो हमारा ब्लिस्टर निकलेगा उसके ऊपर printed foil और Base foil रहेंगे, लेकिन वो सील्ड हुए नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स वो ब्लिस्टर हमारा इस तरीके से आएगा, इस तरीके से हम, हमारा एक कंप्लीट ब्लिस्टर है फ्रेंड्स हो गया, और ये हमारा printed foil हो गया। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे कि हम इसको जो हमारा printed foil है ब्लिस्टर के ऊपर लगा हुआ है इसको रिमूव कर देंगे। ये हमारा ब्लिस्टर फॉइल रिमूव हो गया और ये हमारा Base foil है। तो फ्रेंड्स ये एक ब्लिस्टर को बनाने में जितना ये हमारा printed foil कंज्यूम हुआ है इसको हम वेट कर लेंगे। जो हमारा छोटा बैलेंस होता है उसके ऊपर वेट कर लेंगे। वेट करने के बाद फ्रेंड्स हम इसका फाइंड आउट करेंगे कि इसका एक्चुअल वेट कितना है। सपोज कीजिए कि इसका वेट 0.3 ग्राम है, 0.3 ग्राम है। एक ब्लिस्टर को बनाने में जो हमारा फॉयल का कंजप्शन है वो 0.3 ग्राम है। तो फ्रेंड्स हमने तीस हज़ार ब्लिस्टर पैक किया है, तो तीस हज़ार ब्लिस्टर पैक करने में हमारा कितना एक्चुअल में जो printed foil है वो कितना होगा, तो एक्चुअल यानी actual printed foil consumption friends हमारा कितना होगा। तो फ्रेंड्स इसके लिए एक ब्लिस्टर का हमने इसको वेट करके निकाल लिया है कि हमारा एक ब्लिस्टर में एक्चुअल में कितना printed foil लगता है, तो वो हमारा लग रहा है फ्रेंड जीरो पॉइंट थ्री ग्राम। और हमने कितना पैक किया है, तीस हज़ार टैप में ब्लिस्टर पैक किया है। अगर तीस हज़ार ब्लिस्टर पैक किया है तो तीस हज़ार से इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करेंगे तो फ्रेंड्स हमारा ये जो आएगा केजी में कन्वर्ट करना चाहें तो एक के जी इक्वल टू होता है थाउजेंड ग्राम, तो इसको हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, डिवाइड करते हैं तो ये हमारा हो जाएगा नाइन पॉइंट जीरो के जी। यानी फ्रेंड्स एक्चुअल में हमें तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस ब्लिस्टर पैक करने के लिए हमें मिला था पंद्रह के जी, और लेकिन हमने क्या कितना ब्लिस्टर पैक किया है, हमने पैक किया है तीस हज़ार। तो तीस हज़ार पैक करने के लिए हमें एक्चुअल में कितना क्वांटिटी printed foil की ज़रूरत होगी या कितना कंज्यूम हुआ होगा, तो वो है नौ के जी। तो अब हमारे पास रिमेनिंग, रिमेनिंग printed foil कितना होगा, यानी फिफ्टीन माइनस नाइन कर देंगे तो हमारा फ्रेंड्स सिक्स के जी। और ये फ्रेंड्स जो सिक्स के जी है, सिक्स के जी में कुछ हमारे सेटिंग में जाते हैं, कुछ रिजेक्शन होता है, और कुछ हमारे जो क्वांटिटी बच जाते हैं जो गुड होता है वो एम आर एन होता है। एम आर एन होता है मटेरियल रिटर्न नोट। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम एक्चुअल जो printed foil की या Base foil की जो calculation कर फ्रेंड्स ये।